है गाइस दिस इस में में आपकमिंग सेमेस्टर एक्जाम के ऊपर एंड कॉलेज री ओपनिंग फॉर अल्डी फ्रेशर स्टूरेंट्स कब होगा कॉलेज री ओपन फाइनली ओके तो गाइस जैसा कि तुम लोगों को पता है सब कुसी को पता चल चुका है अभी तक कि तुम थिस तुम्हारी फटने वाले क्यूंपड़ तुम्हारे एकसाना रे है जस्त महीने भर बात मतलब ड्यू के जो semester one exam है वो होने वाले for all the fresh students between around mid of March 12-16 तक सारे exam से start हो जाएंगे, उसके बाद तुम्हारी लगेगी, लेकिन कुछ खासा भी ने लगने वाली है, क्योंकि तुम्हारे पास होगा जुगार क्योंकि होने वाली है, open book examination, तो क्या बात कर उसके बाद में exam होगी भाई, वो exam जो होगी, महाँ पे तुम्हें दियूने दो option दे रखिये, एक online और एक offline, या तो तुम online दे सकते हो exam, जो कि most probably हर कोई देगा, कोई इंसान थोड़ी है, क्यों नहीं देगा भाई, समझ रहो ना क्यों देगा, good, तो online exam जाहतर लोग चूस करेंगे, जो क भी होगा, open book examination, या फिर offline भी कुछ बच्चे जाके दे सकते है, जिन्हें internet access नहीं है, जिनके पास phone access नहीं है, और ऐसा नहीं है कि offline कोई भी लोग देने नहीं जाएंगे, जी हाँ, offline exam ही लोग देने जाएंगे, कावी साथे different, different जगे से आसपास के, हो सकता है कि जो Delhi के ही side क वाले area के लोग हो, जिनके वास internet access नहीं हो, वो लोग ही जाए offline देने के लिए, so offline internet में, sorry, offline exam जाके कुछ बच्चे दे सकते है, proper college में अपने, okay, so जब वो exam देंगे, और थोड़ी बहुत जब भीड़ लगेगी, इसका मतलब, यहाँ पे Delhi University एक टीस test करने वाला है, कि जब बच्चे exam देंगे, साथ में classroom में बैठेंगे, जो examination होगा, वो कैसे conduct कराया जाएगा, इस situation में, इस coronavirus वाले, जो situation थी, भलकि अब तो ऐसा कुछ, फिलाल, कुछ खासा है, नहीं, इसका effect, मतलब, I don't know, but still, यहाँ पे DU एक test कर सकता है, जो वो, यह देख सकता है, कि जो examination में offline वाले जो बच्चे आया है, उनका क्या response रहा है, वो examination सही से conduct हो पा रही है, और in case अगर examination बहुत, अच्छे तरीके से offline successful हो गया, तो maximum probability है कि आपका college just exam के बाद खुल जाएगा, हो सकता है कि आपका college जो हो next semester second से, जो भी fresh students है, specially उनके लिए बता रहा हूँ, हो सकता है कि उन अलब next जो भी session होने वाला है, next जो भी year ending होगा ये March में, उसके बाद जैसे नहीं बच्चे के फिर से enrollment होगे, तो उन्हें फिर से घर पे बिठा के नहीं पढ़ाया जाएगा, क्योंकि ये काफी tough situation था, although काफी बढ़िया तरीके से handle का रहा है teachers ने और काफी online में मज़े भी finally, hopefully, जैसे रहता है, जैसे पहले चलते थे उसके बाद, आप लोग देख सकते हैं, और एक और बात बता दो तुम लोग को भाई, बच्चे ना college जा रहे है, और कुछ बच्चे तो normally college में मिलने जुलने भी जाते दोस्तों के सार, meet and greet भी होती है बाहर, वो campus के अंदर घुस आज का वीडियो काफी informative था and काफी एक good news के तरह था तुम लोग के लिए, तुम लोग के exams आ रहे तो उसके लिए all the best and literally I am like thankful to all of you who are like those who are subscribing my channel and those who are texting me or DM me on Instagram, जिनों ने भी मुझे काफी बच्चों ने DM करा Instagram, तुम भी जाओ और तुमने अभी तक नहीं करा है, तुमें कोई भी डाउट हो अपने college से regarding, अपने class से regarding, या अपने subject से regarding, you can DM me on my Instagram, मैं Instagram के link हमेशा की तरह छोड़ दूँगा, नीचे description में और तुम वहां जाके मुझे follow कर सकते हो, या फिर मुझे request भेस सकते हो, किसी भी तरीके से and हाँ, फिर से बता दू कि JNU की preparation कर रहे हो, अगर तुम्हें exam crack करने में मदद देगी, okay, so go there, DM me anything, I am always for you, so this video, hey guys, थमो अब थमो, I have an information for all you guys, okay, for all the viewers and for all the subscribers who are watching this video right now, that very soon in this channel, I am going to upload a new playlist, and going to make a new playlist, जहां पे मैं नए content के videos upload करूँगा, इसी channel, okay, वो content होंगी, fitness related, grooming से related, जाहे हो men's grooming हो, या female grooming हो, woman grooming हो, for everyone, for every students, जो की बाहर रहने आएंगे, जो की freshers होंगे, जो अपने शहर से comfort level, बाहर रहने आएंगे, उन्हें कैसे low budget में अपने आपको maintain कर सकते हैं, वो अपने आपको groom कर सकते हैं, कैसे, and how they can manage all the, like, how they can make their self fit, अपने आपको कैसे, और motivated कर सकते हैं, तो मैं आप लोग की suggestion जाता हो, कि क्या मैं वो series या नहीं playlist इस तरीके के low या नहीं, if you really want, then do comment, जहां पे मैं उन लोग को, जो भी students होंगे, उनके लिए, एक helpful होगा, जो भी बाहर आएंगे, कैसे cost effective तरीके से, आप अपने खुद के budget में, कम budget में, अपने diet को maintain कर सकते हो, डेली जै जैसे शहर में जहां पे बहुत ही different होने वाला है, कुछ लोग के लिए, जैसे PG's वागरा में रहेंगे, hostel में लगेंगे, उनके लिए कैसा होगा, मतलब वो लो कैसे manage करेंगे अपने fitness को, क्योंकि मैं personally, इस दीस को काफी promote करता हो, तो I want you to be promote as well, and I want to share my information to you as well, so if you want that content, and if you do support me on that, then please comment, or please DM me on my Instagram, so thank you, and that was the notice, and that's all, thank you, I love you.